Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. How are you? I hope everyone of you is doing great. So guys, we are doing approaches to IR. तो orderliness perspective हम कर रहे थे और orderliness perspective के अंदर पिछले लेक्चर में हमने structural approach को already समझ चुके हैं। आज का जो हमारा टारगेट है वो है सिस्टम्स अप्रोच, जो आपको यहाँ पर टाइटल के अंदर दिख रहा है। हर लेक्चर के अंदर एक अप्रोच कर रहे हैं, तो इस लेक्चर में सिस्टम्स अप्रोच करेंगे और नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपका जो है ऑक्सफोर्ड अप्रोच होगा। हर लेक्चर के अंदर एक बात स्टार्टिंग में बोल रहा हूं कि IR के जितने लेक्चर्स हैं उसको सीक्वेंस में देखना। अगर कोई पहली बार चैनल के ऊपर आया और सीधा ये वीडियो खोल रहा है तो प्लेलिस्ट बनी हुई है, ये वीडियो भी उसी प्लेलिस्ट के अंदर है। टोटल ये फोर्थ लेक्चर है, अभी लेक्चर नंबर 4 है, तो पहले के 3 लेक्चर देखो और फिर इसको देखो ताकि एक कंटिन्यूटी बने, ठीक है। तो सिस्टम्स अप्रोच को इसके अंदर हमने डिस्कस करना है। अगर आप MCQs practice करना चाहते हो तो नॉन वीडियो MCQ courses हैं, कॉम्बो कोर्स है, GAP, industrial relation, social security, 3 जो टॉपिक्स हैं जो बेसिकली apfc EPFO के एग्जाम में सबसे ज्यादा बच्चे को तंग करते हैं। GAP का इंडिविजुअल कोर्स ले सकते हो, IR का इंडिविजुअल कोर्स ले सकते हो, Social Security का भी इंडिविजुअल कोर्स ले सकते हो, ठीक है। तो ये सारे कोर्सेज आपके पास अवेलेबल हैं जिनको आप जो है देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सिस्टम अप्रोच के ऊपर आ जाओ तो सिस्टम अप्रोच जो है मेनली ये then है प्रोफेसर जॉन टी ड्यूनलॉप की। मैंने आपको पहले भी बताया है कि जितनी भी अप्रोचेज हैं किसने कौन सी अप्रोच दी है ये क्लियरली पता होना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ना एक क्वेश्चन तो डायरेक्टली वो इसी के ऊपर पूछ लेता है कि कौन सी अप्रोच किसने दी है। तो आपकी सिस्टम अप्रोच किसने दी है? सिस्टम्स अप्रोच दी है आपकी प्रोफेसर जॉन टी ड्यूनलॉप ने, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ाते थे। इनकी एक किताब भी है जिसका नाम है इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम, जो इन्होंने 1958 के अंदर लिखी थी। तो किताब का नाम भी याद रख लीजिएगा, अप्रोच का नाम तो याद हो ही जाएगा और किसने दिया है वो भी याद रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन इसमें से आता है। तो ड्यूनलॉप का जो मॉडल इन्होंने दिया है जो सिस्टम अप्रोच का, ये बेसिकली टैलकॉट पियर्सन की एक सोशियोलॉजिकल फ्रेमवर्क दिया था टैलकॉट पियर्सन ने, जिसको वो बेसिकली फंक्शनल इंपेरेटिव्स बोलते थे। उसमें बेसिकली सारी जो सोसाइटी है या सोशियोलॉजिकल फ्रेमवर्क है वो 4 इंपेरेटिव्स के अराउंड रिवॉल्व करता है। तो जो ड्यूनलॉप का सिस्टम अप्रोच का मॉडल है वो काफी हद तक इसी के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। अब देखो सीधा सा पहले तो क्वेश्चन आगे बढ़ने से पहले देख लो कि ये एक डायरेक्ट क्वेश्चन है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, प्रीवियस 3 वीडियोस के अंदर भी बता चुका हूँ कि इस टाइप का क्वेश्चन वो पूछता है कि सिस्टम अप्रोच किसने दिया है, ठीक है। सीधा सा सवाल है और सीधा सा इसका आंसर है John T Dunlop, but paper के अंदर ये गलत हो जाते हैं, आते नहीं होते बच्चों को अक्सर। अब सिस्टम अप्रोच की अगर हम बात करें तो 4 जो टेलकट पियर्सन ने इंपेरेटिव्स दिए थे उसके अराउंड ही रिवॉल्व करता है। तो 4 जो इंपेरेटिव्स टेलकॉट पियर्सन ने दिए थे पहले तो वो समझ लो क्या है। पहला कहता है एडेप्टेशन, ठीक है। एडेप्टेशन बेसिकली क्या करता है, एडेप्टेशन बोलता है कि एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है। अब एनवायरनमेंट जो चेंज हो रहा है उस चेंजिंग के साथ हमको एडजस्ट करना है, ठीक है। तो हमारे एक्शंस ऐसे होने चाहिए जो हमें उस एनवायरनमेंट से अडेप्ट करने में हेल्प करें। दूसरा आ जाता है इंटीग्रेशन। तो अब देखो एक सोसाइटी के अंदर या एक सोशियोलॉजिकल फ्रेमवर्क के अंदर या एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भी एक्शंस अलग अलग लोग परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो अल्टीमेटली एक्शंस ऐसे होने चाहिए जो कोऑर्डिनेट आप कर सको। अगर आप सबसे अलग चल करके अपने एक्शंस परफॉर्म करोगे तो डेफिनेटली कभी भी आप एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम नहीं कर सकते। तो actions should be controlled and coordinated, ताकि आप एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट के साथ काम कर सको और उससे क्या होगा, आपके काम में डेविएशंस नहीं आएंगी। गोल अटेनमेंट, गोल अटेनमेंट में इन्होंने क्या बोला कि एक्शंस जो है वो गोल ओरिएंटेड होने चाहिए, ठीक है, और एक्शंस ऐसे होने चाहिए कि उस गोल अटेनमेंट के लिए रिसोर्सेज को मोस्ट सुटेबल वे में वो हार्नेस करे। Then pattern maintenance, ठीक है जी, इसमें क्या होता है बेसिकली कि आप कैपेसिटी बिल्डिंग करते हो ताकि लोगों के अंदर इंस्टीट्यूशनल वैल्यूज बिल्डअप हो। तो ये चार जो हैं बेसिकली इंपेरेटिव्स थे जो टैलकॉट पियर्सन ने दिए थे, और इसी के बेस के ऊपर पूरे का पूरा सिस्टम अप्रोच जो है वो आपके डनलॉप भाई साहब ने दिया है, ठीक है। और क्योंकि इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम जो है ना वो भी एक तरह का सोशल सिस्टम का सब पार्ट ही है ना, क्योंकि सोसाइटी में से ही तो लोग आकर के काम कर रहे हैं। अब जो इन्होंने सिस्टम अप्रोच में दिया, अभी आपको ये शायद चार्ट इतना समझ में ना आए, ये चार्ट मैं आपको अभी दिखा रहा हूं और इसके बाद जब हम सारी बातचीत कर लेंगे उसके बाद लास्ट में भी दिखाऊंगा। तो अभी आपको शायद इसकी क्लैरिटी नहीं बनेगी, लेकिन जब तक आप इस लेक्चर के एंड तक पहुंचोगे तब तक आपको ये क्लियर हो जाएगा। तो ये सिस्टम अप्रोच है ड्यूनलॉप का। ये एक टेबल या ये एक इमेज है जो ड्यूनलॉप के सिस्टम अप्रोच को पूरे तरीके से यहां पर समझाता है। तो ड्यूनलॉप क्या कहता है कि देखो जी, इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम जो है इसके अंदर बहुत सारे एक्टर्स हैं, ठीक है। एक्टर्स हो गए एक तरीके से आपकी पार्टीज, ठीक है, एक्टर्स हो गए आपके पार्टीज। अब एक्टर्स कौन कौन आ गए, एक्टर्स कौन कौन आ गए इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम में, उसको समझो। सबसे पहले तो मैनेजर्स आ गए, अलग अलग लेवल के ऊपर मैनेजर्स है ना, एक के ऊपर एक पूरी हायरार्की बनी हुई है, ठीक है, वो सुपरवाइज कर रहे हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स को, उनके खुद के रिप्रेजेंटेटिव्स भी हैं डिपार्टमेंट के अंदर जो असिस्टेंट मैनेजर वगैरह हैं, ठीक है। तो और यहाँ पर आप इंप्लॉयर्स को भी इंक्लूड कर सकते हो, क्योंकि इंप्लॉयर्स बहुत से केसेस में एज मैनेजर्स एक्ट कर रहे हैं। तो एक तो आ गए आपके इंप्लॉयर्स और मैनेजर्स, दूसरे आ गए आपके वर्कर्स जो नॉन मैनेजरियल वर्कर्स हैं, ठीक है, जो काम कर रहे हैं ग्राउंड लेवल के ऊपर, और उन वर्कर्स के स्पोक्समैन, स्पोक्समैन के अंदर आपके ट्रेड यूनियंस भी आ जाएंगे। और तीसरा एक्टर कौन आ जाएगा, तीसरे आपकी आ जाती है सरकार, ठीक है, सरकार आ गई या स्पेशलाइज्ड प्राइवेट एजेंसी आ गई जो बेसिकली कोई ट्रेड यूनियन बनी हुई है या कोई यूनियन एम्प्लॉयर की बनी हुई है, तो ये स्पेशलाइज्ड गवर्नमेंट एजेंसीज आ जाएंगी जो बेसिकली ये देखती हैं कि सब कुछ अकॉर्डिंग टू लॉ हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है, वर्कर और एंटरप्राइज के रिलेशनशिप को गवर्न करती है बाय मेकिंग वेरियस लॉज। तो ये तीन जो है ये मेजर एक्टर्स होते हैं।
अब देखो जो पहले दो हैं, पहले दो तो डायरेक्टली रिलेटेड हैं एक दूसरे के साथ, क्योंकि मैनेजर और वर्कर एक ही कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं, मैनेजर वर्कर को सुपरवाइज कर रहा है, ठीक है, तो एक दूसरे के साथ काम कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो एक दूसरे के साथ इंटर रिलेटेड है। लेकिन जो तीसरी एजेंसी है वो डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है ना, वो ऑर्गेनाइजेशन के साथ डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है। अब हायरार्की ऑफ वर्कर तो वो अलग अलग तरीके से आप उसको ऑर्गेनाइज कर सकते हो, उसमें वर्क काउंसिल्स भी हो सकती हैं, यूनियंस भी हो सकती हैं, पार्टीज भी हो सकती हैं, ठीक है। अब स्पेशलाइज्ड गवर्नमेंट एजेंसी कौन हो गई? ये बाहर के लोग हैं, ये बाहर के लोग हैं और ये बेसिकली कई बार मैनेजर्स की और वर्कर्स की हायरार्की को भी ओवरराइड कर देंगे बाय लॉ मेकिंग, ठीक है, क्योंकि अगर सरकार कानून बना देगी तो हायरार्कीज को भी उस कानून को अडॉप्ट करना पड़ेगा। तो ये आपके कौन हो गए? एक्टर्स हो गए, मेनली तीन आपने ध्यान में रखना। आपसे वो सीधा सीधा सवाल पूछ ले कि डनलॉप के मॉडल के अंदर एक्टर्स कौन है, तो आप कह दोगे कि मैनेजर्स हैं, वर्कर्स हैं और उसके बाद स्पेशलाइज्ड गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, ठीक है। अब इन एक्टर्स की कुछ आइडियोलॉजीज होंगी। आइडियोलॉजीज क्या होती हैं वो समझते हैं। आइडियोलॉजी वैसे एक टर्म, बहुत सिंपल टर्म है, आप जानते हो क्या होता है, एक सिस्टम ऑफ बिलीफ होता है। आप कुछ अगर कुछ बिलीव करते हो, ठीक है, तो वो क्या है, आपकी आइडियोलॉजी है, ठीक है, आपके कुछ सेंटिमेंट्स हैं, वो आपकी आइडियोलॉजी का पार्ट है। तो जो एक्टर्स हैं, the actors will be having different beliefs and sentiments. Managers का अलग बिलीव एंड सेंटिमेंट होगा, वर्कर्स का अलग बिलीव एंड सेंटिमेंट होगा, गवर्नमेंट का अलग बिलीव एंड सेंटिमेंट होगा, ठीक है जी। तो बेसिकली आइडियोलॉजी के अंदर क्या आ गया, बिलीफ्स एंड सेंटिमेंट्स आ गया। अब जो इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम है हमारा, जो डनलॉप का इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम है, वो क्या कहता है डनलॉप इसके अंदर कि ये जो आइडियोलॉजीज है ना अलग अलग एक्टर्स की, ये कंपैटिबल होनी चाहिए। कंपैटिबल का क्या मतलब है कि ये एक दूसरे के साथ एडजस्ट कर सकें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि दोनों नॉर्थ और साउथ हैं। अगर दोनों आइडियोलॉजीज नॉर्थ और साउथ हैं फिर तो कुछ हो ही नहीं सकता, फिर तो बात ही खत्म हो गई। अगर नॉर्थ और साउथ है तो तब भी आपको उनको जो है एक साथ लेकर के आना पड़ेगा। जब तक आप आइडियोलॉजीज को एक साथ लेकर के नहीं आओगे तब तक काम बनेगा ही नहीं, ठीक है, क्योंकि वो एक दूसरे को एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे, ठीक है जी। तो एक्टर्स हो गए और एक्टर्स के पास डिफरेंट आइडियोलॉजीज है। तीसरी चीज आ जाती है रूल्स। अब देखो डिफरेंट एक्टर्स हैं, अब ये जो डिफरेंट एक्टर्स हैं ये ओवर the time कुछ रूल्स एस्टैब्लिश करेंगे, वर्क प्लेस से रिलेटेड, काम से रिलेटेड, जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं डिफरेंट एक्टर्स के बीच में, जैसे वर्कर और मैनेजर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट है, उससे रिलेटेड रूल्स जो है ये बनाएंगे। अब रूल्स चेंज होते रहते हैं जगह के हिसाब से, समय के हिसाब से, टाइम के हिसाब से, जो स्टेटस है एक्टर्स का उसके हिसाब से, ठीक है जी। अब workers and unions, employers and managers, government and civil servants, ये तीनों एक्टर्स हैं, ये तीनों मिलकर के रूल्स बनाएंगे। और रूल्स कैसे बनेंगे? कलेक्टिव बार्गेनिंग के थ्रू। वर्कर्स अपनी बात रखेंगे, एम्प्लॉयर अपनी बात रखेंगे, सरकार अपनी बात रखेगी, ठीक है। जहां पर वर्कर्स को एक सफिशिएंट से है, जहां पर वर्कर्स का से ही नहीं है, ऐसी कंट्रीज या ऐसे इंडस्ट्रियल सेटअप्स जहां पर गवर्नमेंट का वर्कर का सही नहीं है वहां पर मैनेजर डिसीजन दे देगा और वो रूल बन जाएगा, ठीक है, वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर पास कर देगा और वो रूल बन जाएगा। तो रूल्स कौन स्टैब्लिश करेगा? एक्टर, ठीक है। और इन रूल्स के अंदर आइडियोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी, क्योंकि जब ये तीनों टेबल के ऊपर बैठेंगे तो रूल, ये कॉमन रूल तभी फ्रेम कर पाएंगे जब इनकी आपस में आइडियोलॉजी कंपैटिबल होगी। अब अगर इनकी आइडियोलॉजी ही कंपैटिबल ना हुई तो ये रूल फ्रेम कर ही नहीं सकते। Are you getting my point? तो एक्टर्स, आइडियोलॉजीज और रूल्स, ये तीनों एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड है एक इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम के अंदर। अब इन एक्टर्स, आइडियोलॉजी और रूल्स को इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम के अंदर कुछ कॉन्टेक्चुअल फैक्टर्स हैं, इसको हम क्या बोलते हैं? कॉन्टेक्चुअल फैक्टर्स हैं जो इन एक्टर्स, आइडियोलॉजीज और रूल्स को गवर्न करेंगे। आगे आ जाओ, ये एक क्वेश्चन है, ये देख लेना, which among the following is one of the actors in Dunlop system approach. मैंने आपको बताया भी था, सीधा manager, worker, government, all of the above, तो all of the above answer हो जाएगा, ठीक है जी। तो कंटेक्स्ट की अगर हम बात करें तो कंटेक्स्ट में तीन मेन चीजें आ गई, technological determinism, market and budgetary constraints, locus and distribution of power. एक एक करके समझते हैं। तो टेक्नोलॉजिकल डिटर्मिनिज्म के अंदर क्या आ गया? अब देखो, टेक्नोलॉजिकल फीचर्स जो होते हैं एक वर्क प्लेस के ऊपर, उसके बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं किसी भी इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम के ऊपर, क्योंकि टेक्नोलॉजी से आपको पता चलता है कि यार मैनेजमेंट एंड एम्प्लॉय ऑर्गेनाइजेशन किस तरह की है, किस तरह की मैनेजमेंट है, किस तरह के एम्प्लॉयज हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। अगर आपकी टेक्नोलॉजी एडवांस्ड है तो जो वर्कर्स का लेवल है वो भी एडवांस्ड होगा, ठीक है, या आप सिर्फ मैनुअल वर्किंग के ऊपर काम कर रहे हो, ठीक है जी। अब टेक्नोलॉजी सेटिंग की वजह से आपकी सुपरविजन की प्रॉब्लम्स आपको क्या चैलेंजेस पोज कर रही हैं, ऑलराइट, एंड लेबर फोर्स किस तरह की आपको रिक्वायर्ड है, पब्लिक रेगुलेशन के क्या पोटेंशियलिटीज हैं, ये आप सब देखोगे। अब जैसे अगर आप देखो एक माइनिंग इंडस्ट्री है, उसका टेक्नोलॉजिकल कंटेक्स्ट बिल्कुल अलग होगा एक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के मुकाबले। तो टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी क्योंकि ये एक्टर्स को इन्फ्लुएंस करेगी डायरेक्टली, वर्कर्स और मैनेजर्स को इन्फ्लुएंस करेगी डायरेक्टली, ठीक है जी। It not only disturbs existing employment patterns, अब कोई नई टेक्नोलॉजी आ जाए तो वो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयमेंट पैटर्न को तो डिस्टर्ब कर ही देगी ना। अगर आप अभी कुछ मैनुअली कर रहे हो, कल को एक रोबोट बन करके आ जाए तो डेफिनेटली वो एक एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयमेंट पैटर्न को डिस्टर्ब करेगी, ठीक है। वो वर्कफोर्स जो आप एम्प्लॉय कर रहे हो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, जो साइज है वर्कफोर्स का कि कितने लोग आपने हायर किए हुए हैं, उसको भी डेफिनेटली कहीं ना कहीं वो इफेक्ट करेगी। फिर आ जाते हैं आपके मार्केट और बजट कंस्ट्रेंट्स। मार्केट और बजट कंस्ट्रेंट्स के अंदर क्या आ गया कि आप कंपटीशन कैसा फेस कर रहे हो, ठीक है। आपका जो प्रोडक्ट है मार्केट में वो कंपटीशन कैसा है, आप वहां पर प्योर कंपटीशन है या आप मोनोपोली में हो, सिर्फ आपका ही प्रोडक्ट है, ओलिगोपॉली है, क्या है, तो उसके ऊपर भी बेसिकली डिवाइड करेगा क्योंकि प्राइसिंग उसके ऊपर वेरी करेगी। जब प्राइसिंग देखो, अब अगर वर्कर और मैनेजर साथ में बैठ रहे हैं वेजेस डिस्कस करने के लिए, तो मार्केट और बजट कंस्ट्रेंट्स तो उसके अंदर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे ही ना।
फिर आ जाता है locus of control. Locus of control में क्या होता है कि पावर कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, जो डिफरेंट एक्टर्स हैं उसमें पावर कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है वो सोसाइटी के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आपकी कैपिटलिस्टिक सोसाइटी है, ठीक है, और आपके वर्कर्स के पास इतनी ज्यादा पावर नहीं है, ना उनकी यूनियंस वगैरह ऑर्गेनाइज्ड है, वर्कर अनऑर्गेनाइज्ड है, तो डेफिनेटली जो एम्प्लॉयर है या जो मैनेजर है वो एक स्ट्रॉन्ग उसके पास लोकस ऑफ कंट्रोल है, तो डेफिनेटली जो रूल्स बनेंगे, जो आइडियोलॉजी सेट होंगी वो as per the manager set होंगी। तो लोकस ऑफ कंट्रोल भी डेफिनेटली इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम को पूरे तरीके से इंपैक्ट कर देगा। अब वापस आ जाओ इस अप्रोच के ऊपर। तो बेसिकली अब ड्यूनलॉप इसके अंदर क्या कह रहा है कि देखो जी तीन चीजें हैं, एक तो एक्टर है जो बेसिकली इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम के अंदर जो लोग डायरेक्टली इन्वॉल्व हैं, वर्कर, मैनेजर और सरकार, इनकी अपनी अपनी आइडियोलॉजी है और ये एक्टर्स आपस में मिलकर के अकॉर्डिंग टू their ideologies बैठ करके रूल्स बनाएंगे, ठीक है। जब ये सारी चीजें चल रही होंगी एक इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम में, तो कुछ कंटेक्सचुअल फैक्टर्स ऐसे हैं, कुछ चीजें ऐसी हैं जो इन तीनों को इफेक्ट करेगी, आइडियोलॉजीज को भी और रूल्स को भी। वो क्या है? Technical factors, market factors, locus and distribution of power in the society. तो ये अल्टीमेटली एक पूरे का पूरा सिस्टम सेट करेगा। ये फैक्टर्स जो हैं वो डायरेक्टली इस इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम को, आईआरएस को इंपैक्ट करेंगे। ये आपका पूरे का पूरा जो है सिस्टम अप्रोच है जो ड्यूनलॉप ने दिया है, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। अगर किसी को नहीं भी समझ आया तो वो कमेंट करके जरूर बता देना कि हमको ये पॉइंट नहीं समझ आया। देखो एक टीचर का काम होता है बताना, समझाना। आप जब तक बताओगे नहीं कि ये चीज नहीं समझ में आई तो वो पता भी नहीं चलेगी कि नहीं हुआ, ठीक है। तो ये आप बता देना अगर कुछ नहीं समझ में आया। और नेक्स्ट लेक्चर में ऑक्सफोर्ड अप्रोच करेंगे अब। एंड टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, चैट ग्रुप है, वहां पर भी अपने डाउट्स पूछ सकते हो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। व्हाट्सएप कर सकते हो, 9041244689 पर मेल कर सकते हो। एंड एक और बात, अगर आप चाहते हो कि चैनल जो है इसी तरीके से रेगुलर लेक्चर्स आते रहें तो इसमें एक हेल्प आपको करनी पड़ेगी, चैनल को थोड़ा सा ग्रो करवाने में आप हेल्प करें। उससे क्या होता है कि अल्टीमेटली एक एनकरेजमेंट भी आता है और ज़्यादा रिसोर्सेज डिप्लॉय करने को भी हमारे को मिल जाते हैं। So we'll see you in the next lecture. Till then take care and bye.